तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं botim app पे आप अपने अकाउंट को कैसे डिलीट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब आप अपने botim एप्लीकेशन को यहाँ पे आप ओपन करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ जाते हैं कॉल्स और यहाँ पे चैट्स और यहाँ पे कॉन्टैक्ट और मी, यहाँ पे प्रोफाइल का आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आपने क्या करना होता है, यहाँ पे जो भी आपका प्रोफाइल है, मी का जो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिला हुआ है, यहाँ पे इस ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और ये वाला पेज आपके सामने आ जाता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको एक ऑप्शन मिलता है अकाउंट का, तो आपने यहाँ पे अकाउंट के ऑप्शन पे जाना है। और जैसे यहाँ पे आप अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं माई नंबर, आपका नंबर यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। और यहाँ पे आपकी प्राइवेसी, जो भी आपके यहाँ पे अकाउंट में प्राइवेसी है वो सब यहाँ पे आपको मिल जाएगी। आप यहाँ पे अपने अकाउंट में अगर कोई प्राइवेसी लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि डिलीट अकाउंट कैसे करना है। तो आपने यहाँ पे अकाउंट के ऑप्शन पे जाना है, ये आप देख रहे हैं डिलीट माई अकाउंट, इस ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख रहे हैं डिलीटिंग your account will. तो यहाँ पे आपने क्या करना है, जो भी आपके सामने ये यहाँ पे ऑप्शन आया हुआ है, यहाँ पे आपने अपना नंबर डालना है, जो भी आपके इस botim एप्लीकेशन में है, जो भी आपके अकाउंट में है वो नंबर आपने यहाँ पे डालना है। तो जैसे मैं यहाँ पे अपना जो भी नंबर है ये यहाँ पे डाल देता हूँ, इसको मैं यहाँ पे अकाउंट को डिलीट करना चाहता हूँ। इसके बाद आपने यहाँ पे क्या करना है, डिलीट माई अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं कन्फर्म, तो आपने यहाँ पे कंफर्म कर देना है, डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे इसको डिलीट कर देना है। तो आपका जो भी अकाउंट है ये यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख रहे हैं आपका जो भी यहाँ पे botim एप्लीकेशन पे अकाउंट था वो यहाँ पे डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से यहाँ पे आप अपने इस अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं।